सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर टू डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास सेवन्थ की वर्कशीट है, सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स। 12 जुलाई 2021 की वर्कशीट है। नेम ऑफ स्टूडेंट लिख लेंगे, नेम ऑफ सब्जेक्ट टीचर लिख लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं worksheet. Complete the table from given fractions in the circle. Circle में कुछ फ्रैक्शंस दिए हुए हैं आपको, इन फ्रैक्शंस के थ्रू आपको ये पूरी टेबल कंप्लीट करनी है। आपको बताना है कि इनमें प्रॉपर फ्रैक्शन कौन से हैं, इम्प्रॉपर कौन से हैं, मिक्स्ड फ्रैक्शन कौन से हैं। तो प्रॉपर बोलते हैं बच्चों उचित भिन्न को, ठीक है, जैसे जिनका न्यूमरेटर डेनोमिनेटर से छोटा होता है, न्यूमरेटर छोटा होता है जिनका डेनोमिनेटर बड़ा होता है, ठीक है, अंश छोटा होता है हर बड़ा होता है, उसे बोलते हैं। जैसे टू अपॉन थ्री हो गया, ठीक है। नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट लिख लेंगे हम वन अपॉन थ्री, इसका भी न्यूमरेटर छोटा है डेनोमिनेटर बड़ा है। उसके बाद हम लिख लेंगे इसके बाद इसमें नेक्स्ट है टू अपॉन थ्री हो गया, वन अपॉन थ्री, नेक्स्ट हो गया थ्री अपॉन फिफ्टीन, ठीक है। और उसके बाद नेक्स्ट लिख लेंगे थ्री अपॉन फिफ्टीन के बाद, थ्री अपॉन फिफ्टीन के बाद लिख लेंगे फाइव अपॉन नाइन, ठीक है। फाइव छोटा है, नाइन बड़ा है, तो ये हो गए। अच्छा, अब इम्प्रॉपर में एट अपॉन फाइव हमें दिया हुआ है, ये क्या होते हैं, देखिए जिनका न्यूमरेटर बड़ा होता है और डेनोमिनेटर छोटा होता है, जैसे एट अपॉन फाइव हो गया। ऐसे ही अब नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट है इसमें सेवन अपॉन थ्री, सेवन बड़ा है थ्री छोटा है। एक है बच्चों इसमें सिक्स, इसे सिक्स अपॉन वन भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो सिक्स अपॉन वन में सिक्स बड़ा है वन छोटा है, तो ये हो गए तीन ही हो गए, चार ही हो गए। अब मिक्स्ड फ्रैक्शन दो ही बचते हैं इसमें, मिक्स्ड वाले ये वाले इस तरह से जो लिखे जाते हैं इन्हें बोलते हैं mixed. Five three upon seven, ठीक है, ये हो गए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम, ये थ्री है, ठीक है, थ्री थ्री अपॉन फाइव। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, see and complete the table. देखिए ये क्या है, ये एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं इसे कैसे लिखेंगे हम। देखिए ये पूरा एक सर्कल है, एक लिख दिया, ठीक है। इसके कलर्ड पार्ट कितने, थ्री, तो ये थ्री हो गया न्यूमरेटर, और टोटल पार्ट्स कितने इसके, one two three four five six seven eight, तो वो हो गया इसका डेनोमिनेटर। अब इसे लिखेंगे हम, ये कितना है, एक है, ठीक है। अब इसके कलर्ड पार्ट कितने हो गए, वन टू थ्री फोर, ठीक, फोर लिख लेंगे। और इसके जो टोटल पार्ट्स हैं one two three four five six, ठीक है, सिक्स है, तो ये आ गया।
ठीक है, अब ये कितने हैं? ये टू बॉक्सेस हैं, टू लिखेंगे। कलर्ड पार्ट कितने हैं इसके? थ्री अपॉन में न्यूमरेटर में आ गया थ्री और डेनोमिनेटर में टोटल कितने हो गए ये फाइव। ठीक है, ये लिख लिया बच्चों। अब ये है do addition and subtraction of fraction along the paths according to the arrows until you get to the end. आपको ये करना है, एडिशन करना है, सब्सट्रैक्शन करना है, फ्रैक्शन को जोड़ना है, घटाना है, ठीक है, पथ्स के अकॉर्डिंग जैसे जैसे इसमें पथ दिया हुआ है, जैसे कि रास्ता बताया हुआ है, यहाँ एरो इधर है तो इधर करेंगे, इधर है तो इधर करेंगे। अब देखिए टू अपॉन सेवन को प्लस करना है हमें थ्री अपॉन सेवन से, पहले हम ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। टू अपॉन सेवन को प्लस करना है थ्री अपॉन सेवन से, तो बच्चों डेनोमिनेटर सेम होते हैं तो सेम ही आ जाते हैं नीचे सेवन, और ऊपर वाले न्यूमरेटर जो होते हैं टू प्लस थ्री हो जाएंगे, ये जुड़ जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, तो ये कितना हो जाएगा फाइव, तो यहाँ क्या आएगा फाइव अपॉन सेवन। अच्छा अब नीचे क्या है देखिए, अब यहाँ अब एरो इधर बन रहा है इधर, अब फाइव अब अपॉन सेवन और माइनस वन अपॉन सेवन। अब देखिए सेवन तो सेम ही है तो डेनोमिनेटर तो सेम ही रहेगा सेवन, ठीक है। वन में फाइव में से माइनस वन जाएगा तो कितना बचेंगे प्लस के फोर, तो यहाँ क्या आ जाएगा फोर अपॉन सेवन। अब हमने ये सामने सामने कर ली, अब हम नीचे किस तरफ करते हैं, अब देखिए ऐसा करते हैं टू अपॉन सेवन को माइनस करेंगे जब हम वन अपॉन सेवन में से, ठीक है, इसमें से इसे माइनस करेंगे तो डेनोमिनेटर तो सेम रहेगा सेवन, और टू में से माइनस वन कितना आ जाएगा प्लस का वन आ जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर ये आ जाएगा इस ब्लैंक में। अब देखिए यहाँ पर क्या है बच्चों वन प्लस सेवन और ये अब इधर करेंगे सॉल्व, ये क्या है प्लस सिक्स अपॉन सेवन। अब यहाँ पर भी सेवन सेवन क्या है डेनोमिनेटर सेम है तो सेवन ही रहेगा, सिक्स और वन कितना सेवन, ठीक है, तो बराबर में ये कितना आ जाएगा वन आ जाएगा, ये इसी बॉक्स में लिखना है हमें वन, ठीक है। आप देखिए अब यहाँ पर कितना ये, यहाँ पर ये कितना है, यहाँ पर देखिए अब हम लिखेंगे ये फोर, देखिए यहाँ पर ये है four upon seven minus four upon seven. तो देखिए जब सेवन सेवन डेनोमिनेटर सेम है, ठीक है, और फोर अपॉन फोर तो क्या आ जाएगा, फोर में से माइनस फोर करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा, तो ज़ीरो अपॉन सेवन ज़ीरो होगा, यहाँ हम ज़ीरो लिख देंगे। तो ये आपका इस तरह से करनी है आपको वर्कशीट, ठीक है। और अगर हम ये देखते हैं प्लस के वन में से माइनस का वन जाएगा तो ये वन माइनस वन भी क्या होगा ज़ीरो ही होगा, तो ये ऐसे रहेगा। तो बस आपको ये करना है, आप या तो ऐसे लिख लीजिए इसे इस वाले में seven upon seven equal to one, या आप ओनली वन भी लिख सकते हैं इसे, ठीक है, आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं।
आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, आपको सॉल्व भी करना था ओनली, ठीक है, बस इस तरह से आप लिख दीजिए, आपका तब भी हो गया। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पर क्या है, let's play adding same sign, same sign को जोड़ना है, ठीक है, add and keep the sign, adding different sign, different sign को भी ऐड करना है। Subtract and keep the sign of the number with larger absolute value, multiplying same sign positive answer होगा, मल्टीप्लाइंग डिफरेंट साइन करेंगे तो नेगेटिव आंसर होगा। तो देखिए हम करके देखते हैं इसे। देखिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं बच्चों, माइनस का फोर्टी सेवन है, ठीक है, और माइनस का ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री, ठीक है, दोनों को अगर आप ऐड करेंगे ट्वेंटी थ्री और फोर्टी सेवन तो क्या आ जाएगा, माइनस का सेवेंटी आ जाएगा बच्चों, ठीक है। अब माइनस का सेवेंटी और माइनस का फोर्टी इन्हें टोटल करेंगे तो माइनस का वन टेन आ जाएगा, ठीक है। अब माइनस का वन टेन और प्लस का सिक्सटी, ठीक है, माइनस के वन टेन में से सिक्सटी जाएंगे तो माइनस के फिफ्टी बचेंगे, यहाँ क्या आ जाएगा, फिफ्टी आ जाएगा। अब यहाँ आ जाते हैं दोबारा सेवेंटी पर, ठीक है, माइनस का सेवेंटी है, प्लस का नाइन्टी है, ठीक है, माइनस के सेवेंटी जाएंगे प्लस के नाइन्टी में से तो ट्वेंटी बचेंगे प्लस के यहाँ पर। अब प्लस के ट्वेंटी और प्लस के थर्टी सेवन तो टोटल हो गए फिफ्टी सेवन, ठीक है, फिफ्टी सेवन, ठीक है। अब माइनस के सेवेंटी सेवन में से प्लस के फिफ्टी सेवन जाएंगे तो यहाँ पर क्या बचेगा, माइनस का ट्वेंटी बचेगा, ठीक है। माइनस के ट्वेंटी की फोर में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, एट्टी आएगा। एट्टी किसका होगा, माइनस का, माइनस के एट्टी में थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का टू फोर्टी आ जाएगा बच्चे यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए इधर का हम बाद में देखते हैं क्योंकि एरो इधर है। अब यहाँ पर आ जाते हैं फिर से हम, ठीक है, फिफ्टी सेवन और यहाँ पर कितना है, माइनस का फोर्टी सेवन। जब इसमें से ये माइनस होगा तो प्लस का टेन बच जाएगा, ठीक है, क्योंकि फिफ्टी सेवन प्लस का है। अब प्लस के टेन में थर्टी सेवन ऐड करेंगे तो प्लस का क्या फोर्टी सेवन आ जाएगा, प्लस के फोर्टी सेवन में से माइनस के ट्वेंटी सेवन जाएंगे तो प्लस का ट्वेंटी आ जाएगा। प्लस के ट्वेंटी में मल्टीप्लाई कर देंगे बच्चों माइनस के टू की, तो यहाँ क्या आ जाएगा, माइनस का फोर्टी आ जाएगा। माइनस के फोर्टी की मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो यहाँ माइनस का फोर्टी आ जाएगा। और आप देख सकते हैं जब माइनस के फोर्टी फाइव की सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस का टू फोर्टी। तो ये पूरा आपका सॉल्व हो गया, आपकी वर्कशीट भी कंप्लीट हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.